इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ कंप्यूटर वर्किंग के लिहाज से। वर्किंग के लिहाज से कंप्यूटर की तीन टाइप्स होती हैं, एक जिसे हम एनालॉग कंप्यूटर कहते हैं और एक जिसे हम डिजिटल कंप्यूटर कहते हैं और एक जिसे हम हाइब्रिड कंप्यूटर कहते हैं। अब हम तीन, तीनों टाइप्स को बारी बारी पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एनालॉग कंप्यूटर से। एनालॉग कंप्यूटर वो कंप्यूटर होते हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट से जो फिजिकल डाटा है, यानी कि जो फिजिकल क्वांटिटीज हैं, टेम्परेचर, स्पीड, प्रेशर, साउंड, ये क्वांटिटीज जो हमारे फिजिकल एनवायरनमेंट में मौजूद होती हैं, ये कंप्यूटर इस इन क्वांटिटीज को एज ए इनपुट लेते हैं और इनको प्रोसेस करने के बाद जो डेटा, जो हमारा रिजल्ट होता है, जो हमारा आउटपुट होता है, उसको डिस्प्ले करवाते हैं इस तरह से एक वेव की शक्ल में। इसको एनालॉग इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर जो डाटा है वो हमें एक वेव की शक्ल में नज़र आता है। यानी अगर हमने एक, एक कंप्यूटर है जो कि टेम्परेचर मेजर कर रहा है या जो टेम्परेचर नाप रहा है, तो उसके अंदर जो स्केल मौजूद होता है, उस स्केल के अंदर जो टेम्परेचर की रीडिंग आ रही होती है, उसके अंदर डाटा की जो प्रेजेंटेशन है वो वेव की शक्ल में हो रही होती है। यानी वेव अगर ऊपर जा रही है इसका मतलब ये है कि टेम्परेचर बढ़ रहा है, और अगर वेव नीचे आ रही है इसका मतलब कि टेम्परेचर कम हो रहा है। इसी तरह हमारे पास मुख्तलिफ ग्राफ्स होते हैं इसके अंदर कि अगर एक, अ, अगर आपने स्पीड फाइंड आउट करनी है तो उसके अंदर भी ग्राफ्स की मदद से स्पीड को शो किया जाता है। तो इस तरह के जो कंप्यूटर्स होते हैं जो कि एक कंटिन्यूस फॉर्म में डाटा को जाहिर करते हैं, इस तरह के कंप्यूटर्स को एनालॉग कंप्यूटर कहा जाता है। इस तरह के कंप्यूटर काफ़ी ज़्यादा तादाद में मिलिट्री में, डिफेंस में इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो हमें डाटा रिक्वायर्ड होता है उसके अंदर हमें एक कंटिन्यूस डाटा चाहिए होता है, एक मुसलसल डाटा चाहिए होता है। इस वजह से हम उस डिफेंस में या मिलिट्री के अंदर ज़्यादा इसको इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ के अंदर, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज़ के अंदर इस डाटा, इस, इन कंप्यूटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसके मुकाबले में जो दूसरी टाइप है उसे हम डिजिटल कंप्यूटर कहते हैं। दोनों में फ़र्क ये है कि डिजिटल कंप्यूटर जो है वो डाटा को रिप्रेजेंट करता है डिजिट्स में, यानी कि हमारे पास जो डाटा आ रहा होता है वो एक कंटिन्यूस फॉर्म की बजाय, यानी इस तरह कंटिन्यूस फॉर्म के बजाय वो डिजिट्स की शक्ल में हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। यानी एक डिजिट जो होगा वो वन होगा, तो अगर इस तरह से नीचे तो वो फिर ज़ीरो कहलाएगा। इस तरह नेक्स्ट दो डिजिट्स अगर वन है तो फिर वो इस तरह से रिप्रेजेंट होंगे। इसको कहते हैं डिजिटल फॉर्म। तो इस तरह के कंप्यूटर को डिजिटल कंप्यूटर कहते हैं। अब हम डिजिटल कंप्यूटर की कुछ एग्जांपल्स लेते हैं और उनकी मदद से समझने की कोशिश करते हैं। अब ये जो डिजिटल कंप्यूटर है इसकी एग्जांपल आप देख सकते हैं कि मौजूदा दौर में जो हम कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे हैं ये दरअसल डिजिटल कंप्यूटर की एक एग्जांपल है। इसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास जो डाटा होता है वो बाइनरी फॉर्म में होता है, यानी वन ज़ीरो की फॉर्म में होता है। ये डाटा को प्रोसेस करता है वन ज़ीरो की फॉर्म में, जिसको हम डिस्क्रीट भी कहते हैं। डिस्क्रीट का मतलब होता है कि नॉन कंटिन्यूस, यानी पहले जो होगा वो वन रिसीव होगा, वन के बाद जो है फिर थोड़ा सा इसमें ब्रेक आएगा, उसके बाद फिर ज़ीरो रिसीव होगा, इस तरह फिर वन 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 ज़ीरो, यानी इसके अंदर जो बाइनरी डिजिट्स हैं वो एक दरमियान में इनके एक ब्रेक आता है, जिसकी वजह से इनके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है डिस्क्रीट का। इसका ऑपोजिट जो होता है वो कंटिन्यूस होता है, यानी कि जारी मुसलसल, जो कि वेव फॉर्म की शक्ल में होता है, जो कि हमने एनालॉग कंप्यूटर में पढ़ा था। तो ये जो कंप्यूटर्स होते हैं ये बाइनरी डाटा इस्तेमाल करते हैं और उसको प्रोसेस करते हैं और उसके अंदर एक पूरा मैकेनिज्म लगा होता है जो कि आगे चल के एक बाइनरी डाटा को कन्वर्ट करता है इनटू अ डिजिटल फॉर्म। यानी हम यहाँ पे जो डाटा स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं वो डिजिट्स की शक्ल में देख सकते हैं, यानी हमें जो डेली लाइफ में जो डिजिट्स हैं हमारे one two three four five six, ये डिजिट्स हम यहाँ पे डिस्प्ले हुए हुए देख सकते हैं। तो इनको कहते हैं डिजिटल कंप्यूटर। तो अब हमने पढ़ लिया है एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर, जो कि दोनों में फ़र्क हमने जो जाना वो यही है कि एनालॉग कंप्यूटर जो होता है इसके अंदर कंटिन्यूस डाटा होता है वेव की शक्ल में, जबकि डिजिटल कंप्यूटर में डिस्क्रीट डाटा होता है, यानी कि डिजिट्स की शक्ल में डाटा होता है, उसको हम डिजिटल कंप्यूटर कहते हैं। अब एक टाइप आती है जिसको हम हाइब्रिड कंप्यूटर कहते हैं। हाइब्रिड कंप्यूटर वो कंप्यूटर होते हैं जो कि जिनके अंदर एनालॉग कंप्यूटर की सलाहियत भी होती है और डिजिटल कंप्यूटर की सलाहियत भी होती है। इस तरह के कंप्यूटर को हाइब्रिड कंप्यूटर कहा जाता है। अब हम इसके कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। अब ये एक एग्जांपल है हाइब्रिड कंप्यूटर की। इस वक्त आप देख सकते हैं इस पिक्चर में एक हाइब्रिड कंप्यूटर दिखाया गया है। ये दरअसल क्या है, ये एक ईसीजी मशीन है जो कि मेडिकल की फील्ड में इस्तेमाल होती है हार्ट बीट नापने के लिए। ईसीजी मशीन के अंदर अगर आप गौर करें कि इस स्क्रीन के ऊपर आपको डाटा दो शक्ल में जाहिर हो रहा है, यानी यहाँ पे डाटा वेव फॉर्म में भी डिस्प्ले हो रहा है और यहाँ पे ये डिजिट फॉर्म में भी डिस्प्ले हो रहा है। यानी इसके अंदर ख़ास बात यह है कि इस कंप्यूटर के अंदर कि इसके अंदर एनालॉग की भी सलाहियत मौजूद है और डिजिटल कंप्यूटर की सलाहियत भी मौजूद है। तो इस तरह के कंप्यूटर को हाइब्रिड कंप्यूटर कहा जाता है। अब एनालॉग कंप्यूटर जो है इसकी ख़ास बात ये होती है कि ये फास्ट होता है, काफ़ी तेज़ हमें इसके अंदर रिजल्ट मिलता है, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास जो वेव होती है वो काफ़ी तेज़ी के साथ बनती है। इसके अलावा जो हमारे पास वो कंप्यूटर होते हैं जिसके अंदर हम डाटा एक नीडल या सुई के ज़रिए ज़ाहिर कर रहे होते हैं, उन्हें भी एनालॉग कंप्यूटर कहा जाता है। जैसा कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इसमें एक स्पीडोमीटर दिखाया गया है, ये भी एक एनालॉग कंप्यूटर है। इसके अंदर एक नीडल है जो कि आगे पीछे मूव करती है और हमें रिजल्ट फराहम करती है कि गाड़ी की स्पीड इतनी है। तो ये भी एक एग्जाम्पल है एनालॉग कंप्यूटर की। इसके अलावा ये भी कुछ एग्जाम्पल्स हैं एनालॉग कंप्यूटर की। तो यहाँ पे बात ये हो रही थी कि एनालॉग कंप्यूटर काफ़ी फास्ट होता है, काफ़ी फास्ट रिजल्ट देता है, जबकि डिजिटल कंप्यूटर का फ़ायदा ये है कि ये हमें एक्यूरेट रिजल्ट देता है, यानी एग्जैक्ट रिजल्ट जो हमें चाहिए होता है, यानी एग्जैक्ट वैल्यू जो होती है वो हमें हासिल होती है।
अब एनालॉग कंप्यूटर के साथ मसला ये है कि ये एक्यूरेट रिजल्ट फराहम नहीं करता, क्योंकि नीडल जो है वो कभी 100 पे होती है, कभी 90 पे होती है, कभी 80 पे होती है, तो नीडल जो है वो मुसलसल मूव करती रहती है, सुई जो है हरकत करती रहती है। इसी तरह यहाँ पे जो वेव है, ये वेव भी मुसलसल ऊपर नीचे होती रहती है। तो एनालॉग कंप्यूटर के अंदर एक्यूरेसी की कमी है, यानी कि जो रिजल्ट है हमारे पास वो एग्जैक्ट हासिल नहीं होता, जबकि डिजिटल कंप्यूटर का ये फ़ायदा है कि हमें एक्यूरेट रिजल्ट हासिल होता है। अब हाइब्रिड कंप्यूटर का ये फ़ायदा होता है कि हमारे पास ये दोनों क्वालिटी आ जाती हैं, यानी हाइब्रिड कंप्यूटर हमें फास्ट रिजल्ट भी फराहम करता है, साथ साथ एक्यूरेट रिजल्ट भी फराहम करता है। तो ये फ़ायदा होता है हाइब्रिड कंप्यूटर का। तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि कंप्यूटर जो है उनकी कितनी टाइप्स होती हैं, वर्किंग के लिहाज से कंप्यूटर जो है वो कितनी टाइप्स में डिवाइडेड है।